अस्सलाम friends, welcome back to our channel street food by Humera. कैसे हो आप सब? तो आज मेरी मम्मी बनाने जा रहे हैं आलू और प्याज के भजिए। तो आलू और प्याज के भजिए कैसे बनाते हैं, चलिए देखते हैं।
तो चलिए आलू और प्याज के पकौड़े बनाना स्टार्ट करते हैं। इसके लिए मैंने आलू ले लिए लंबे तीन आलू लिए हैं मीडियम साइज़ के और मैंने प्याज ले लिए है तीन। इसको लंबा लंबा कट कर लिया है, बारीक नहीं कट करना है, ठीक है। इसके बाद मैंने ये धनिया ले लिया है। धनिया भी हमें अच्छा दिल खोल कर डालना है, तभी अच्छा टेस्ट आता है। ये मैंने हरी मिर्च ले ली है, पाँच से छः हरी मिर्च ले लिए बारीक कट करके। अब एक के बाद एक क्या है, हम इसमें ये सारा सामान ऐड कर देंगे, ठीक है। अब मैं इसमें प्याज ऐड कर दूँगी। प्याज ऐड करने के बाद हमें क्या करना है, इसको अच्छे से पूरा खोल देना है प्याज को। अच्छे से प्याज और आलू जो है वो हमें एकदम अच्छे से हाथों के ज़रिए से मिक्स करके ले लेना है। देखिए इस तरह से हम लोग इसे मिक्स कर कर ले लेंगे ताकि जो प्याज और आलू है अच्छे से उसका टेस्ट आए इसके लिए। तो ये मैंने अच्छे से मिक्स करके ले लिए प्याज और आलू जो है। अब मैं इसमें सारे मसाले ऐड कर दूँगी। इसमें मैं आधा चम्मच हल्दी ऐड कर दूँगी। इसमें आधा चम्मच नमक ऐड कर दूँगी। इसके बाद थोड़ा सा मैंने खाने का सोडा लिया है, वो मैं इसमें ऐड कर दूँगी। आधा चम्मच मैं इसमें ज़ीरा पाउडर ऐड कर दूँगी। अगर आपके पास अक्खा ज़ीरा हो तो वो भी ऐड कर सकते हैं आप। मेरे पास पाउडर था इसलिए ऐड किया। ये थोड़ी सी अजवाइन ऐड कर दूँगी। इसके बाद इसमें मैं बेसन ऐड कर दूँगी। ज़्यादा बेसन नहीं ऐड करना है, एक बाउल उतना मैंने बेसन ऐड कर लिया है इसमें, ठीक है। ये देखिए, अब इसे मैं क्या करूँगी, थोड़ा सा इसमें तेल ऐड कर दूँगी और थोड़ा थोड़ा पानी डालकर हम इसे अच्छे से मिक्स करके ले लेंगे। देखिए, ये मैंने थोड़ा मिक्स कर लिया है। ये पहले ही प्याज का पानी छूट रहा है। इसके बाद मैं थोड़ा सा पानी ऐड करूँगी और इसे अच्छे से मिक्स करके ले लूँगी। ये इंस्टेंट वाले हमारे पकोड़े हैं, आप इसे मिलाते बराबर ही तल सकते हो। तो देखिए मिक्स हो चुके हैं। एक साइड मैंने तेल गर्म होने के लिए रख दिया था। तो ये देखिए मैं एक एक करके सारे पकोड़े जो है इसमें फ्राई करूँगी, डाल दूँगी। और गैस का फ्लेम हमें हाई ही रखना है, लो नहीं करना है। लो करोगे तो हमारे पकोड़े जो है वो क्रिस्पी नहीं बनेंगे। तो इसके लिए हाई पे भी हमें, हाई पे ही हमें इसे फ्राई करके ले लेना। देखिए एक साइड से हो चुके हैं, मैंने इसको अभी टर्न कर दिया है और एकदम आराम से, बिकॉज़ वो टूट जाएंगे नहीं तो। देखिए ये सारे पकोड़े जो है मैंने वो अच्छे से टर्न करके ले लिए हैं। एक साइड से हो चुके हैं लगभग, ये दूसरी साइड से हो रहे हैं। देखिए ये भी डन, ये हमारे पकोड़े बनकर एकदम रेडी हो चुके हैं। हम इसे निकाल लेते हैं तेल में से। आप लोग देख सकते हैं कितने यम दिख रहे हैं। तो देखिए मेरे पकौड़े बनकर रेडी है। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा और सपोर्ट कीजिएगा। अल्लाह हाफिज़।